असलाम इकुम स्टूडेंट्स, होब यू आर फाइन अट हॉम आज हमने अपनी बुप का पेज नंबर 44 करना है पेज नंबर 44, वर्ड प्रोब्लम करनी है, पहली वर्ड प्रोब्लम है 3065 पिपल लिव इन विलिज ए और 5016 पिपल लिव इन विलिज बी How many people all together live in the two villages? क्या है अब हमारी स्टेट्मेंट में कि हमारे पास 3065 पिपल रहते हैं विलिज ए में और 5016 पिपल रहते हैं विलिज बी में अब how many people, कितने लोग all together मिलके रहते हैं in the two villages, in two villages में आपको अच्छी तरीका से इसकी समझ आ गी है वर्ल्ट प्रॉब्लम में पूछा गया गया है अब हम इसे सॉल्व करते हैं अपर सबसे पहले आपने अपना स्केच प्रिपेयर करना है नॉट बुक के उपर नॉट बुक में स्केच प्रिपेयर करने के बाद आपने से अप सबसे आप रेखें कैसे करेंगे 3065 people live in village A आपके पास इतने लोग रहते हैं village A में तो यहाँ पर लिखेंगे people live in village A कितने लोग रहते हैं आपके पास 3065 प्रेर इतने लोग रहते हैं people live in village B यहाँ भी अब लिखेंगे people live in village B तो वो कितने लोग हैं अब इसके बाद क्या करेंगे next statement में क्या क्या how many people all together यानि के अब people live all together एक चीज़ आपने students हमेशा याद रखनी है कि जहां भी जिस भी statement में आपके पास word use होगा all together होगा total होगा तो आपने हमेशा वहाँ पे उससे plus करना है अब यहाँ पे देखें कैसे कर सकते हैं plus यहाँ पे plus लगाएंगे आप देखें 5 और 8 हमारे पास कितने होते हैं 5 और 8 13 तो 3 लग जाएगा 1 carry 6 और 1 7 7 और 1 8 6 में 0 एड़ करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास 6 ही आजएगा 5 और 3 8 आजएगा तो अब आपके पास answer क्या आया है 8,683 तो आपने last पे लिखना है पिपल लिव औल तू गैदर इन टू विलिजीज आर 8,683 तो आप सब को समझ आ गया होगा अच्छा तरीके से इसी तरह से आपने अपनी बाकी भी सारी word problem solve कर ले ली है ठीक है, thank you